Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 21 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, किस आईआईटी संस्थान ने अटल रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया है? ऑप्शंस हैं IIT Kanpur, IIT Madras, IIT Bombay या आईआईटी दिल्ली। तो आईआईटी मद्रास ने लगातार दूसरे वर्ष देश में शीर्ष नवीन शैक्षणिक संस्थान के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी आईआईटी मद्रास सही है। Atal ranking of institute on innovation achievements की घोषणा हमारे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा 18 अगस्त 2020 को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पेमेंट बैंक ने डिजिटल जन बचत खाता लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं Fino payment bank, Paytm payment bank, Airtel payment bank या नॉन ऑफ दिस. तो फिनो पेमेंट बैंक ने डिजिटल जन बचत खाता लॉन्च किया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। बात करें फिनो पेमेंट्स बैंक की तो इसकी स्थापना 2006 में हुई थी। इसके सीईओ ऋषि गुप्ता हैं और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जनजातीय भाषा के लिए माइक्रोसॉफ्ट ने ट्रांसलेशन मशीन टूल विकसित किया है? ऑप्शंस हैं संथाली, गोंडी, थारू या जयंतिया। तो गोंडी जनजातीय भाषा के लिए माइक्रोसॉफ्ट ने ट्रांसलेशन मशीन टूल विकसित किया है। गोंडी एक जनजाति है जो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और झारखंड में निवास करती है। इन्हीं की मूल भाषा है गोंडी। इस भाषा का उपयोग लगभग दो मिलियन लोग करते हैं और इसी के लिए माइक्रोसॉफ्ट ने ट्रांसलेशन मशीन टूल बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे world book of records London द्वारा स्टार 2020 सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं विवेक मणि, गणेश विलास, बाबू प्रसाद या श्री राम अमनदीप। तो सोलापुर के सामाजिक कार्यकर्ता गणेश विलास लेंगरे को world book of records London द्वारा स्टार 2020 सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। तो ये जो वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स है, इसके संगठन की स्थापना 2017 में हुई थी। ये संगठन मानवता और सार्वभौमिक शांति के लिए कार्य करने वाले लोगों को उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए सम्मानित करता है। गणेश विलास जी ने लॉकडाउन के दौरान ज़रूरतमंदों की मदद की थी, इसीलिए इन्हें वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नितिन गडकरी ने किस राज्य में 3000 करोड़ के हाईवे प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया है? ऑप्शंस हैं मणिपुर, मेघालय, असम या वेस्ट बंगाल। तो मणिपुर राज्य में नितिन गडकरी जी ने 3000 करोड़ के हाईवे प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। नितिन गडकरी हमारे सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
हाल ही में किस कंपनी ने अपने प्लेटफॉर्म पर स्टॉक ट्रेडिंग सर्विस की शुरुआत की है? ऑप्शंस हैं फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे या डीजी पे। तो पेटीएम ने हाल ही में अपने प्लेटफॉर्म पर स्टॉक ट्रेडिंग सर्विस की शुरुआत की है। इसका मतलब ये है कि इनके ऐप पर अब आपको स्टॉक ट्रेडिंग सर्विस की भी सुविधा प्रदान की जाएगी। बात करें पेटीएम की तो पेटीएम के फाउंडर हैं विजय शेखर शर्मा। इसकी स्थापना 2010 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर नोएडा, उत्तर प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईआईटी संस्थान में लोक कला अकादमी का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शंस हैं खड़गपुर, कानपुर, दिल्ली या बेंगलोर। तो आईआईटी खड़गपुर ने अपने परिसर में शास्त्रीय और लोक कला अकादमी का उद्घाटन किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए खड़गपुर सही है। ये अकादमी संगीत, ललित कला और अन्य प्रदर्शन कलाओं पर प्रशिक्षण प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2020 का शीर्षक प्रायोजन का अधिकार किसने जीत लिया है? ऑप्शंस है पतंजलि, ड्रीम इलेवन, वीवो या हीरो। तो अभी virtual sports platform Dream Eleven ने आईपीएल के आगामी सत्र के लिए टाइटल प्रायोजन अधिकारों के लिए बीसीसीआई के साथ 222 करोड़ का करार किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी ड्रीम इलेवन सही है। इस बार का आईपीएल यूएई में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इब्राहिम बाउबकर ने राष्ट्रपति पद से इस्तीफा दे दिया है। ये किस देश के राष्ट्रपति थे? ऑप्शंस हैं नाइजीरिया, माली, मलावी या मोरक्को। तो ये माली के राष्ट्रपति थे। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी माली सही है। ये लगातार दूसरी बार माली के राष्ट्रपति बने थे और इस बार सैन्य तख्ता पलट के बीच इन्हें अपना इस्तीफा देना पड़ा, क्योंकि इनके शासनकाल में माली में बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार बढ़ गया था। माली की बात करें तो माली अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का एक देश है जिसकी राजधानी बमाको है और यहाँ पे currency West African franc use होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मानवतावादी दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शंस हैं 16 अगस्त, 17 अगस्त, 18 अगस्त या 19 अगस्त। तो हर वर्ष 19 अगस्त को विश्व मानवतावादी दिवस मनाया जाता है। विश्व मानवतावादी दिवस यानी World Humanitarian Day United Nations Assembly द्वारा मनाया जाता है। ये दिवस संयुक्त राष्ट्र के बगदाद मुख्यालय पर बमबारी में सर्जियो वेरा डिमेल्लो और उनके 21 मानवतावादी साथियों की मृत्यु की याद में शुरू किया गया था। सर्जियो ब्राज़ील के संयुक्त राष्ट्र के राजनयिक थे जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र के कई मानवीय और राजनीतिक कार्यक्रमों में 34 वर्षों तक काम किया था। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.